Hello everyone, this is Neel from Stock Satellite. चलिए देख लेते हैं आज मार्केट कैसा गया, कल मार्केट कैसा जा सकता है, इसके पीछे क्या लॉजिक है एंड कल intraday के लिए कौन कौन सा स्टॉक अच्छा मोमेंटम दे सकता है। जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा, अनदर डिसअपॉइंटिंग एक्सपायरी, क्योंकि मार्केट में बहुत ज़्यादा कुछ खास मोमेंटम था ही नहीं। अगर आप डेली टाइम फ्रेम में जाके देखिए, लास्ट डे हम लोगों ने डिस्कस किया था मार्केट एक रेंज के अंदर तीन दिन से ट्रैप हुआ हुआ है। तो अगर ये रेंज का ऊपर या नीचे कहीं पे भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करता है, हमें एक डायरेक्शन मोमेंटम मिल सकता है। अपर साइड में फोर्टी थाउजेंड का लेवल टेस्ट करने के लिए जा सकता है और नीचे अगर ये ब्रेक करता है तो फोर्टी वन थाउजेंड और उसके नीचे अच्छा एक पैनिक सेलिंग हम लोगों को मार्केट दिखा सकता है। लेकिन मार्केट अनदर डिसअपॉइंटिंग करके फिर से इसी रेंज के अंदर मार्केट ने क्लोज किया है। तो फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम में चलते हैं। देखिए, जब तक मार्केट एक रेंज के अंदर रहेगा ना, मार्केट में खास कुछ मोमेंटम मिलेगा नहीं। उसके पीछे लॉजिक क्या है, देखिए समझिए चीज़ों को, बात को आप आपको समझना पड़ेगा इस चीज़ों को। जो लोग कॉल राइट करके बैठे हैं ऊपर से और जो लोग पुट राइट करके बैठे हैं नीचे से, उन लोगों को कंटिन्यूअसली जब तक रेंज पे रहेगा उनको प्रॉफिट होता रहेगा। वो लोग बेकार में अपना पोजीशन काटेंगे नहीं जब तक इसी रेंज के अंदर मार्केट रहेगा। आइदर कॉल राइटर्स का लॉस हो, आइदर पुट राइटर का लॉस हो, तभी मार्केट में मोमेंटम मिलेगा। अगर ये ऊपर जाके ब्रेकआउट कर जाता है तब यहाँ पे कॉल राइटर्स का लॉस होना स्टार्ट होगा, उनका स्टॉप लॉस हिट होना स्टार्ट होगा, तो लोग अपना पोजीशन कवर करेंगे, अपना पोजीशन को कन्वर्ट करके पुट राइटर पुट राइट करना स्टार्ट करेंगे। बहुत लोग ब्रेकआउट में बाई करेंगे, तभी यहाँ पे मोमेंटम मिलेगा। Same goes for put writers नीचे की साइड में हो, अगर ब्रेकडाउन करता है सेम। जब तक मार्केट इसी रेंज के अंदर रहे, मुझे नहीं लगता मार्केट में कुछ खास मोमेंटम आएगा। तो कल के देखते हैं कल मार्केट कैसा दिखाता है। लास्ट डे हम लोगों ने डिस्कस किया था forty one thousand seven hundred is a strong resistance. अगर forty one thousand seven thirty के ऊपर प्राइस निकलता है, एक ब्रेकआउट देता है, हम लोग यहाँ पे बाई कर सकते हैं। Eight fifty, nine fifty, forty thousand का लेवल अपर साइड में फिर से टेस्ट करने के लिए जा सकता है। आज भी मैं वही लेवल रख रहा हूँ, कुछ चेंजेस नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मार्केट जब तक इस रेंज पे रहेगा मैं ट्रेड लेने के लिए उतना इंटरेस्टेड नहीं हूँ। अगर नीचे ब्रेकडाउन करता है तो थोड़ा बहुत हम लोग सेलिंग साइड में प्लान कर सकते हैं, लेकिन एग्रेसिव नहीं, जब तक मार्केट इस रेंज पे रहेगा। एग्रेसिव सेलिंग आप तभी कर सकते हैं जब प्राइस फोर्टी वन थाउजेंड के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर दे, तब यहाँ पे एक पैनिक सेलिंग ट्रिगर हो सकता है। अभी हम लोगों का प्लान ऑफ एक्शन क्या रहेगा, देखिए पहले हम लोगों के लिए क्या सपोर्ट था, ये हम लोगों के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, मार्केट इसके नीचे नहीं जा रहा था। आज मार्केट फ्लैट खुला, थोड़ा बहुत सेलिंग हुआ, बहुत लोग इस जगह पे सेलिंग करने के लिए ट्रैप हुए, मार्केट उसका साइडवेज हो गया। मार्केट में कुछ खास मोमेंटम था नहीं। लास्ट बारह बजे के बाद थोड़ा मार्केट यहाँ पे साइडवेज हो गया, इसका ब्रेकआउट पे कुछ लोगों ने ट्रेड किया होगा, लेकिन यहाँ पे प्रीमियम बहुत ज़्यादा बढ़े नहीं था। अगर आपने ध्यान से देखा होगा बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्रीमियम बढ़े नहीं थे। उसके बाद यहाँ पे मोमेंटम किया। अभी देखिए पहले ये सपोर्ट था, मार्केट ब्रेकडाउन किया पहले, उसके बाद रेजिस्टेंस बन गया, फिर ये ब्रेकआउट किया, फिर से ये सपोर्ट बन चुका है। अभी हम लोगों के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है फोर्टी वन थाउजेंड फोर सिक्सटी के आसपास। तो फोर्टी वन थाउजेंड फोर अगर फ्लैट खुलते हैं फोर्टी वन थाउजेंड फोर फिफ्टी का लेवल नीचे ब्रेकडाउन करते हैं, हम लोग थोड़ा बहुत सेलिंग साइड में प्लान कर सकते हैं। फोर फिफ्टी के नीचे क्लोजिंग बेसिस पे फर्स्ट टारगेट फोर्टी वन थाउजेंड थ्री fifty का रहेगा, उसके नीचे फोर्टी वन थाउजेंड टू फिफ्टी का हम लोग का सेकंड टारगेट रहेगा। याद रखिए टू फिफ्टी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, क्योंकि डे लो इसी लेवल के आसपास है, तो यहाँ से एक बाउंस बैक आ सकता है। अगर टू फिफ्टी के नीचे स्टेट करना स्टार्ट करता है तो फिर से फोर्टी वन थाउजेंड का लेवल को टेस्ट करने के लिए मार्केट नीचे की साइड में जा सकता है। फोर्टी वन थाउजेंड हंड्रेड then forty one thousand के लेवल को टेस्ट करने के लिए मार्केट नीचे जा सकता है। अगर मार्केट थोड़ा बहुत फ्लैट खुलता है और ऊपर निकलता है, जब तक फोर्टी 41,730 के लेवल ब्रेक नहीं करता तब तक मैं बाइंग साइड में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। अगर ये ब्रेक करता है तो मेरे हिसाब से इस बार फ्लो में निकल जाना चाहिए, क्योंकि तीन बार इस लेवल को मार्केट ऑलरेडी टेस्ट कर चुका है। अगर ये इस बार निकलता है तो फिर अपर साइड में अच्छा मोमेंटम करना चाहिए। अभी अगर मार्केट में गैप अप या गैप डाउन हो गया तो हम लोगों का प्लान ऑफ एक्शन क्या रहेगा? देखिए अगर इस रेंज के बाहर कहीं पे भी मार्केट जाता है, ठीक है, अगर गैप अप खुलता है तो ऑलरेडी आप लोगों को पता है कि मार्केट में क्या करना है। हम लोगों को सिंपली थोड़ा वेट करना है। अगर गैप अप खुल के इंडिकेशन मिल गया कोई भी हमें शूटिंग स्टार जैसे, तो थोड़ा बहुत सेलिंग कर सकते हैं। आज का डे का क्लोजिंग या 41,700 ये सारा हम लोग का टारगेट रहेगा। अगर थोड़ा बहुत गैप अप खुलता है 700 800 के ऊपर 850 के आसपास तो वेट करेंगे, मार्केट को नीचे आने देंगे। अगर यहाँ से कोई सपोर्ट कैंडल दिख रहा है, सपोर्ट ले रहा है मार्केट, उसके बाद सपोर्ट का ब्रेकआउट वगैरह कुछ ऊपर निकल रहा है तो यहाँ पे छोटा स्टॉप लॉस मिल जाएगा, बाइंग साइड में प्लान करेंगे। Same goes for back down, अगर गैप डाउन खुलता है मार्केट का ये सारा लेवल के पास आके थोड़ा बहुत बाइंग मिल सकता है। अगर यहाँ पे आकर प्राइस साइडवाइज हो जाता है, रेंज बनाता है, फिर रेंज का ब्रेकडाउन करता है तभी। अगर फ्लो में निकल जाता है मैं उतना इंटरेस्टेड नहीं हूँ। अगर यहाँ पे थोड़ा रेंज बना के फिर नीचे ब्रेकडाउन करता है तब यहाँ पे सेलिंग कर सकते हैं। अगर यहाँ पे डायरेक्टली कोई हैमर कैंडल बना उसके बाद हैमर कैंडल का ब्रेकआउट हुआ तो थोड़ा बहुत हम लोग बाइंग प्लान कर सकते हैं। ये सारा लेवल अपर साइड में टारगेट मार्केट आप लोगों को दिखा सकता है, ठीक है। चलिए अभी निफ्टी देख लेते हैं। फिफ्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में निफ्टी में भी ऑलमोस्ट सिमिलर था, लेकिन compare to bank Nifty, Nifty में थोड़ा सा बेटर हम लोग को ट्रेड हम लोग आज देखने के लिए मिला। अभी उसके पीछे क्या लॉजिक है वो मैं आप लोगों से शेयर करता हूँ पहले, उसके बाद कल के लिए कैसा ट्रेड प्लान करेंगे उसके बारे में बात करते हैं। देखिए यहाँ पे मॉर्निंग में एक बहुत ही अच्छा सेल ऑफ मिला, लेकिन बहुत लोगों ने यहाँ पे ट्रेड नहीं ले पाए होंगे, मैंने भी खुद ट्रेड नहीं लिया यहाँ पे। एक्चुअली उस टाइम में मैं bank nifty देख रहा था और bank nifty में ज़्यादा मैं ट्रेड प्रेफर करता हूँ। लेकिन हाँ, मॉर्निंग में यहाँ पे कोई इंडिकेशन नहीं मिला, क्योंकि अगर आप यहाँ पे सेल भी करते हो आपको कॉन्फिडेंस नहीं मिलेगा यहाँ पे ट्रेड करने का, क्योंकि नीचे ये सारा लेवल सपोर्ट क्रिएट करेगा। तो जिन्होंने भी यहाँ पे सेल किया होगा कम क्वांटिटी लेके सेल किया होंगे, अगर आप यहाँ पे एग्रेसिव क्वांटिटी लेके सेल किया होंगे तो वो आपका मैटर है, लेकिन मैं यहाँ पे कभी एग्रेसिव सेल नहीं करता क्योंकि नीचे इतना सारा सपोर्ट है। अभी यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा ट्रेड मिला जो ये पॉइंट आपने कैप्चर किया। अभी यहाँ पे कैसे मिला वो मैं थोड़ा सा आप लोगों से शेयर कर देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं प्रीवियसली हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था कि मार्केट में ये हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 17,800। अगर कल का एनालिसिस का वीडियो अगर आप लोगों ने देखा होगा उसमें मैंने साफ साफ ये चीज़ मेंशन किया था, अगर प्राइस 17,800 के नीचे निकलता है या 15 मिनट्स का कैंडल क्लोज करता है तो यहाँ से एग्रेसिव सेलिंग आ सकता है, 17,750, 700 ये सारा लेवल फिर से नीचे दिखा सकते हैं। देखिए मार्केट नीचे सेलिंग आया, लेकिन यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल पे ही ऊपर चला गया, रिकवर हो गया। अभी इसके पीछे लॉजिक क्या है, देखिए जिन्होंने भी यहाँ पे यहाँ पे कहीं पे भी सेल किया होगा वो लोग कंटिन्यूअसली यहाँ पे बैठे हैं, 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम में एक भी यहाँ पे ग्रीन कैंडल नहीं दिख रहा, तो उनका प्रॉफिट बुक करने का सिनेरियो होता ही नहीं है। अगर मार्केट नीचे कंटिन्यू आता है, कोई स्विंग बनाना, हायर हाई बनाना स्टार्ट करता है तभी लोग प्रॉफिट बुक करते हैं, नहीं तो अगर कंटिन्यूअसली मार्केट नीचे आ रहा है आप क्यों सेल करके प्रॉफिट बुक करोगे, आपको तो देखोगे ना कहाँ तक प्रॉफिट लेके जा रहा है। जैसे ही यहाँ पे इस हाई को ब्रेक करना स्टार्ट किया, कैंडल क्लोज किया, बहुत लोग यहाँ पे निकलना स्टार्ट किया, यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट होना स्टार्ट किया, फॉल्स ब्रेकडाउन हुआ है यहाँ पे, क्योंकि 18,000 का बहुत लोगों ने यहाँ पे एंट्री किया होगा 18,000 के ब्रेकडाउन पे। लेकिन आपको यही चीज समझना है ये कहाँ से जर्नी करके आ रहा है। ऐसा नहीं यहाँ पे अगर एक मैं कल भी बताया था, यहाँ पे अगर ये कंसोलिडेट करता है, एक कुछ देर टाइम स्पेंड करता है, उसके बाद ब्रेकडाउन करता है, देन यहाँ पे हम लोग ब्रेकडाउन को इसको ऑथेंटिक मान सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर इतना ऊपर से आके ब्रेकडाउन करता है तब मैं कभी यहाँ पे सेलिंग एक्टिवेट नहीं करूंगा। ये मैंने उस टाइम में देखा नहीं था, I was looking at bank Nifty actually. Bank Nifty में मेरा एक ट्रेड भी चल रहा था छोटा सा, लेकिन यहाँ पे उस टाइम में बहुत ही बढ़िया ट्रेड मिला, वी शेप रिकवरी हुआ मार्केट में, आप देख सकते हो बहुत कम देखने के लिए मिलता है इतना रिकवरी। लास्ट डे भी हम लोग को थोड़ा बहुत ये देखने के लिए मिला था। उसके बाद मार्केट थोड़ा साइडवेज था, यहाँ पे छोटा सा एक ट्रेड हम लोग को देखने के लिए मिला। लेकिन यहाँ पे आपको बता सकता हूँ compare to bank Nifty, Nifty में ट्रेड बहुत सारा मिला था, जो मुझे ऐसा लगता है। और लेकिन आज भी अगर आप ध्यान से देखें फिर से ये 17,900 के ऊपर क्लोज नहीं दे पाया, 17,893 के पास आके क्लोज दिया है। कल का क्लोजिंग के आसपास मार्केट ने क्लोज दिया, कल से 21 पॉइंट ऊपर आके क्लोज दिया भले ही, लेकिन फिर से ये नाइन थाउजेंड, 17,900 के लेवल को ब्रेक नहीं कर पाया। तो यहाँ पे हम लोग का कल के लिए क्या प्लानिंग रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए प्राइस एक्शन तो इंडिकेट कर रहा है मार्केट ऊपर जा रहा है, लेकिन यहाँ पे अगर मैं एक ट्रेड लाइन भी ड्रॉ करता हूँ, यहाँ पे देखिए एक ट्रेड लाइन भी चल रहा है और यहाँ पे 18,000 के यहाँ पे मैंने एक यहाँ पे ड्रॉ कर दिया और यहाँ पे हम लोगों का रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये हम लोगों के लिए रेजिस्टेंस पॉइंट है। तो अभी हम लोग यहाँ पे एक ट्रेड ले सकते हैं। अगर मार्केट फ्लैट खुलता है इस लेवल पे फिर ब्रेकआउट करता है या यहाँ पे ट्रेड लाइन से सपोर्ट लेके ऊपर चलता है, तब भी हम लोग यहाँ पे बाई कर सकते हैं। लेकिन मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा 17,920 के ऊपर अगर निकलता है या 25 के ऊपर निकलता है, आप यहाँ पे इसको बाई कर सकते हो, क्योंकि बार बार ये ऊपर घूम के आ रहा है, बेकार में आपका ब्रेकआउट फॉल्स हो जाएगा। तो इसके ऊपर 920 के ऊपर निकालेगा तब आप बाई कर सकते हो। फर्स्ट टारगेट 7 ये हाइट टच करने के लिए जा सकता है 17,970 980 के आसपास। अगर इसके ऊपर निकालेगा तो 18,000 का लेवल यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। अगर 18,000 के लेवल को ब्रेक करता है, ब्रेक करता है मतलब प्रॉपरली ब्रेक करता है, देन 18,040, 18,080 अपर साइड में मार्केट 40 80 ये सारा लेवल अपर साइड में दिखा सकता है, ठीक है। हम लोग सेल कब करेंगे? देखिए प्रॉपर सेलिंग तो ये जो लास्ट स्विंग है इसके नीचे बनता है, लेकिन ये जो ट्रेड लाइन मैंने ड्रॉ की है, ट्रेड लाइन को भी आप फॉलो अप कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया तरीके से मार्केट इसको सपोर्ट ले रहा है। अगर इस ट्रेड लाइन का ब्रेकडाउन करता है आप यहाँ पे सेलिंग कर सकते हो। फर्स्ट टारगेट यहाँ पे नीचे की साइड में 17,825 का 820 का रहेगा। अगर 800 के नीचे निकाल देता है तो याद रखिए 17,800 के नीचे निकलते हैं हम लोग एग्रेसिव सेलिंग नहीं करेंगे। 17,785 या 80 के नीचे मार्केट सस्टेन करना चाहिए, ठीक है। 17,780 के नीचे, सॉरी 17,780 के नीचे मार्केट सस्टेन करना चाहिए, तभी हम लोग एग्रेसिव सेल कर सकते हैं। आज का डे का लो मार्केट यहाँ पे टेस्ट करने के लिए आ सकता है, उसके नीचे 17,700 का लेवल टेस्ट करने के लिए मार्केट नीचे की साइड में आ सकता है। और अगर 700 के नीचे ट्रेड करना चालू कर देते हैं तब यहाँ पे थोड़ा बहुत पैनिक सेलिंग मार्केट दिखा सकता है। और अगर गैप अप गैप डाउन खुल गया तो हम लोग का प्लान ऑफ एक्शन ये रहेगा। अगर गैप अप खुल जाता है, इस ये लेवल पे फर्स्ट टाइम आ रहा है तो यहाँ से थोड़ा बहुत मार्केट में सेलिंग आ सकता है। तो यहाँ पे कोई इंडिकेशन मिला थोड़ा बहुत सेलिंग कर सकता है। अगर थोड़ा बहुत गैप अप खुलता है तो वेट करेंगे, मार्केट नीचे आ गया, अगर ये सारा लेवल सपोर्ट लेता है तो सपोर्ट के बेसिस में, ब्रेकआउट बेसिस में बाई कर सकते हैं। जब तक ये ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट नहीं होता हम लोग सेलिंग के लिए प्लान नहीं करेंगे। ट्रेड लाइन के ब्रेकआउट में थोड़ा बहुत सेलिंग प्लान करेंगे। अगर लास्ट स्विंग क्रॉस करता है तब थोड़ा बहुत एग्रेसिव प्लान कर सकते हैं नीचे की साइड में।
अगर गैप डाउन खुलता है, ये लास्ट स्विंग के पास खुलता है तो थोड़ा बाइंग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर गैप डाउन खुलते ही फिर से ट्रेंड लाइन के ऊपर निकल जाता है तो हम लोग अवॉइड करेंगे। अगर गैप डाउन खुल के यहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड करता है स्विंग के पास, फिर ब्रेक डाउन करता है, फिर सेलिंग के लिए प्लान करेंगे नीचे की साइड में। फर्स्ट टारगेट ये सारा लेवल हम लोगों को दिखा सकते हैं नीचे की साइड में, ठीक है। चलिए आज थोड़ा देख लेते हैं आज के intraday सेशन के लिए जो स्टॉक्स मैंने दिया था वो कैसा परफॉर्म किया है। सबसे पहला स्टॉक मैंने कल दिया था यू बैंक, अगर फ्लैट खोल के ऊपर निकलता है बाई करने के लिए बोला था, अगर नीचे निकलता है सेल करने के लिए बोला था। यहाँ पे नीचे निकला, अच्छा खासा नीचे मोमेंटम किया, सिक्स थर्टी सिक्स का लो लगाया, बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट बना यहाँ पे हम लोगों का। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोगों के लिए हिंदाल्को, यहाँ पे भी दोनों टारगेट मार्केट ने हिट किया है। कल का एनालिसिस का वीडियो देख के आप कंफर्म कर सकते हैं कहाँ पे मैंने एंट्री करने के लिए बोला था। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोग के लिए एनटीपीसी, यहाँ पे भी फर्स्ट टारगेट हम मार्केट ने हिट किया, सेकंड टारगेट हम लोग हिट नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पे बहुत टाइम लेके ऊपर गया था, दैट्स अ बैड थिंग। लेकिन हाँ, यहाँ पे हिट करके प्राइस फिर से कॉस्ट टू कॉस्ट में नीचे आके क्लोज दिया है। लास्ट स्टॉक है हम लोग के लिए बीपीसीएल, यहाँ पे हम लोगों का ट्रेलिंग एसएल बोल सकते हैं, कॉस्ट टू कॉस्ट का एसएल गया होगा, जितना लोग यहाँ पे ब्रेकआउट में ट्रेड किए होंगे फाइव मिनट्स के ब्रेकआउट पे, लेकिन यहाँ पे एम पैटर्न क्लियरली दिख रहा होगा। अगर फिर भी आपने नहीं निकाला होगा, छोटा सा यहाँ पे एसएल गया होगा, लेकिन rest of the three stock में बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट बना। तो this is the update about yesterday given stocks today intraday session. Okay, चलिए भी कल के intraday के लिए स्टॉक्स देख लेते हैं। सबसे पहला स्टॉक है बजाज फाइनेंस, अच्छे लेवल पे दिख रहा है। अगर आप यहाँ पे दो घंटे के टाइम फ्रेम में जाके देखें, यहाँ पे कंटिन्यूअसली एग्रेसिव यहाँ पे एक सेलिंग हुआ था, market slow and steady upper side momentum किया है। चार पांच दिनों से मार्केट कंटिन्यूअसली अपर साइड में मोमेंटम कर रहा है और आज एग्जैक्टली रेजिस्टेंस के पास आकर मार्केट ने क्लोज किया है। तो आज अगर मार्केट, कल अगर मार्केट फ्लैट खुल के सिक्स फाइव डबल जीरो के ऊपर निकलता है या सिक्स फोर नाइन जीरो के ऊपर फाइव मिनट्स का एक ब्रेकआउट करता है, हम लोग यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। सिक्स फाइव फाइव जीरो तक का इनिशियल टारगेट रहेगा और हम लोग थोड़ा बहुत सेलिंग साइड में भी प्लान कर सकते हैं। अगर लास्ट स्विंग जो मार्केट ने यहाँ पे बना है, तो अगर फ्लैट खुल के लास्ट स्विंग को ब्रेक करता है, यहाँ पे एक एम पैटर्न बनते हुए दिखेगा, तो यहाँ से हम लोग फिर सेलिंग इनिशिएट कर सकते हैं। फर्स्ट टारगेट सिक्स थ्री सिक्स एट का रहेगा, next target six double three one का रहेगा नीचे की साइड में। ब्रेकडाउन कर लेके थोड़ा ऊपर स्टॉप लॉस डाल के सेलिंग साइड में प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोग के लिए आईसीआईसीआई बैंक। यहाँ पे आप देख सकते हो प्राइस नीचे की साइड पे आज का जो ओपन हुआ था इसी साइड ऊपर से ब्रेकआउट करके नीचे आके फ्लैट क्लोजिंग दिया है। अगर कल थोड़ा बहुत गैप अप खुलता है, लास्ट जो यहाँ पे स्विंग बना है, जो एक रेजिस्टेंस भी है, अगर इसके ऊपर निकलना स्टार्ट करता है हम लोग इसको बाई कर सकते हैं 866 के ऊपर। 871 का इनिशियल रहेगा, ब्रेकआउट करके थोड़ा नीचे स्टॉप लॉस डाल के बाइंग साइड में प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोग के लिए पावर ग्रिड। मार्केट कंटिन्यूअसली इसी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है, मल्टीपल टाइम रिजेक्शन ले चुका है, एक डिविडेंड मिलने के बाद मार्केट थोड़ा नीचे की साइड में ट्रेड कर रहा है। अगर थोड़ा बहुत गैप अप खुलता है, लास्ट स्विंग ब्रेक करता है, हम लोग इसको बाई कर सकते हैं। सिक्स फोर्टीन पॉइंट फिफ्टी का टारगेट रहेगा, ब्रेकआउट करके थोड़ा नीचे स्टॉप लॉस डाल के बाइंग साइड में प्लान कर सकते हैं। लास्ट स्टॉक है हम लोग के लिए टाटा केमिकल, एक अच्छे लेवल पे दिख रहा है, मार्केट कंटिन्यूअसली अपर साइड में अच्छा मोमेंटम किया, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे प्राइस एक्शन थोड़ा सा वीकर साइड में लग रहा है। अगर ये लेवल को ब्रेक करता है, आज का लास्ट जो डे का लो है ब्रेक करता है, हम लोग यहाँ पे सेलिंग साइड में एंट्री ले सकते हैं। फर्स्ट टारगेट 1005 का रहेगा, नेक्स्ट टारगेट 1998 का रहेगा नीचे की साइड में। ब्रेकडाउन करने के थोड़ा ऊपर स्टॉप लॉस डाल के सेलिंग साइड में प्लान कर सकते हैं। आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद।